ओम सायराम, मेरे प्यारे बच्चे, मुझे तुम्हारी भक्ती, प्रेम और भरोसे के बारे में अच्छी तरह मालुम है। मैंने तुम्हारा हाथ धामा हुआ है, कभी भी खुद को अकेले ना समझना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। मैं अपनी मौजूद्की का एहसास पहले दे चुका हूँ। ये संदेश तुम्हारे लिए है, तुम हिम्मती और बहाद्दुर हो। इस संदेश की जरिये मैं तुम्हारे कमजूर पढ़ते विश्वास को मजबूती देना चाहता हूँ। तुम्हारा शान्त रहना तुम्हें अपना सर्वश्रेष्ट पाने में मदद करेगा। मैं अपने बच्चे को अच्छी तरह जानता हूँ। क्या तुम्हें मजबूती देता है, क्या तुम्हें खामोश कर देता है, और क्या तुम्हें खुशी देता है, मुझे सब पता है। तुम्हारी हर भावना को भैचानता और समझता हूँ मैं। मैं तुम्हारे सबसे करीब हूँ। हर कोई तुम्हें समझने और प्यार करने के काबल नहीं है, क्योंकि तुम खास हो। स्विकार करो इस सत्य को, कुछ चुनिंदा लोग ही तुम्हें तुम्हारे असली रूप रंग के साथ प्यार कर सकने की शमता रखते हैं। जो तुम्हारे प्यार को पाने की योगिता रखते हैं, सिर्फ वो ही तुम्हें समझ सकते हैं। तुम्हारे असली रूप को देख सकते हैं। ये जरूरी नहीं कि लोग उसी तरह रिष्टों और दुनियादारी को समझें, जिस तरह तुम देखते और समझते हैं। पर ये भी गलत नहीं है कहना कि इस दुनिया में कई ऐसे लोग हैं, जो तुम्हारी तरह सोचते और समझते हैं। तुम ऐसे लोगों के साथ जुड़ोगे, इसमें विश्वास रखना। ऐसे लोग तुम्हारे सामने खुद बखुद आ जाएंगे। सदा खुश रहना और आत्म विश्वास से भरे रहना। कोई कुछ भी समझे या कहे, तुम अपने आपको किसी की खुशी के लिए ना बदलना। तुम मेरे बच्चे हो और मैं तुम्हारे लिए आया हूँ। मैं तुम्हारी तरह सोचता हूँ। मैं विलकुल तुम्हारी तरह दिखता हूँ। तुम्हारे लिए सब शुब है, सब शुब ही होगा अपने साई के लिए एक बार फिर मुस्कुरा दो तुम्हारी हर एक मुस्कान मुझे बेहज पसंद है जै सायराम